हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम बनाएँगे मटर के पकोड़े। बिल्कुल ही अलग स्टाइल बनाएँगे, ना ही इसमें बेसन का यूज़ करेंगे और बहुत ही यूनिक तरीके से हम बनाकर तैयार करेंगे। और बहुत अच्छा बन के तैयार होता है बिल्कुल नए तरीके से। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे हरा मटर लिया है, वन कप। इसको हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसे दरदरा पीस लेंगे। बहुत फाइन पाउडर उसका नहीं बनाना है, हमें सिर्फ दरदरा ही रखना है। तो मैं आपको दिखाऊंगी कि हमें किस तरह से मटर को ग्राइंड करना है। तो क्रॉसली मैंने ग्राइंड किया है, आप देख सकते हैं। मैं आपको हथेली में लेकर भी दिखाऊंगी कि मैंने किस तरह की कंसिस्टेंसी रखी है। बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बना है, बनाना है और नहीं तो हमें ऐसे ही रखना है। इस तरह से दरदरा पीस लेंगे, साइड में रख देते हैं। यहाँ पे मिक्सिंग बाउल लिया है। बाउल में एक कप मैंने यहाँ पे रोटी का आटा लिया है, आधा कप मैंने चावल का आटा लिया है और ये आधा चम्मच इतनी में कुटी हुई लाल मिर्च ली है, चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच जीरा लिया है और एक चौथाई चम्मच इतनी मैंने हींग ली है। एक चम्मच मैंने छीना हुआ ग्रेट किया हुआ जिंजर लिया है। अगर आप चाहें तो आप यहाँ पे लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तीन हरी मिर्च को काट के लिया है। टेस्ट अकॉर्डिंग हम नमक डाल देंगे। आधा कप जितना मैंने ग्रेट किया हुआ आलू लिया है, एक मीडियम साइज़ का आलू था, इसको मैंने ग्रेट कर लिया है और धो कर लिया है साफ करके। और यहाँ पे मैंने आधा कप जितना मैंने गाजर लिया है, आधा कप मैंने हरा धनिया लिया है और मटर जो हमने रही रखी थी ग्राइंड करके वही हम डाल देंगे। तो आप सब्जी अपनी टेस्ट अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे एक नींबू का रस निचोड़ देती हूँ। आप यहाँ पे प्याज भी लंबाई में काट कर डाल सकते हैं, लहसुन भी डाल सकते हैं। आपकी चॉइस अकॉर्डिंग आप वेजीज का ज़्यादा या कम कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने साग भाजी को अच्छे से डाल दिया और सब हम पहले इसे मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा मिक्स करने के बाद हम उसे थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और उसे डो लगा लेंगे। जैसे हम पकौड़े का बनाते हैं इससे थोड़ा हम ठीक रखेंगे। तो थोड़ा थोड़ा सा हम पानी डालते जाएंगे और अच्छे से सब्जी और आटे को मिक्स कर देंगे। तो टेस्ट अकॉर्डिंग आप सब्जियां डाल सकते हैं। आपको तीखा पसंद है तो आप मिर्च ज़्यादा ले सकते हैं। तो इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के हम इसका आटा लगा लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद है और अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो आप देख सकते हैं कि मैंने अच्छे से लगा लिया और किस तरह से हमें डो रखना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। हमें तो चाह पतला सा घोल नहीं बनाना है, बैटर हमारा ठीक होना चाहिए। और आप यहाँ चाहे तो पालक का भी यूज़ कर सकते हैं, पालक भी अच्छी लगती है इस पकौड़े में।
जितनी चाहे उतनी सब्ज़ियाँ यहाँ पे डाल सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा बन के तैयार होता है। तो आपको मैं एक दिखाऊँगी कि किस तरह से हमें पकौड़ा होना चाहिए। आप देख सकते हैं इस तरह से वो रखना चाहिए, बेटर होना चाहिए हमारा थोड़ा सा ठीक। यहाँ पे मैंने आधा चम्मच जितना खाने का सोडा लिया है, यानी कि बेकिंग सोडा, वो डाल देंगे। उसके ऊपर मैं यहाँ पे आधा चम्मच जितना नींबू का रस निचोड़ दूँगी और इसे हम हल्के हाथों से मिक्स करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे क्योंकि हल्के हाथों से करेंगे तो हमारे पकौड़े अच्छे से बनेंगे, ऊपर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट। और ज़्यादा आप इसके घुमा घुमा कर रखेंगे तो आपके पकौड़े ऊपर से क्रिस्पी तो हो जाएँगे लेकिन अंदर से कच्चे रहेंगे। मैंने पहले से ही तेल को रख दिया है गैस पर गर्म होने के लिए। तो यहाँ पे हमारा तेल गर्म हो चुका है तो मैं यहाँ पे इसे डायरेक्टली पकौड़ा पाट दूँगी। इस तरह से आपको छोटी बड़ी साइज़ जिस साइज़ में पसंद हो इस साइज़ में हम इसे पकौड़ा पाट दीजिए तेल के अंदर। और जितना पकौड़ा आई है उतना हम तेल वो पैन के अंदर डाल देंगे और इसे वो पकौड़े की तरह दोनों साइड पलट पलट कर हम इसे फ्राई करेंगे। अभी मैंने गैस की फ्लेम मीडियम रखी है, जिससे कि हमारा पकौड़ा ऊपर से फटाफट से लाल ना हो जाए और अंदर से कच्चे ना रह जाए। इस तरह इसलिए मैंने मैं फ्लेम को अभी मीडियम रखा है और ये गोल्डन कलर तक ऊपर से क्रिस्पी हो जाएगा, गोल्डन कलर हो जाएगा और अंदर से अच्छे से कुक हो जाएगा। तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो पाँच से छः मिनट का समय लगा है मुझे और पकौड़े का कलर चेंज भी हो गया है, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और दूसरी बैच को भी मैं आपको दिखा दूँगी इस तरह से। अगर आप चाहे तो चम्मच से भी पाट सकते हैं, आपको चम्मच से पसंद है तो चम्मच से भी, हाथ से नहीं पसंद तो आप चम्मच से भी पाट इस तरह से पकौड़े कर बना सकते हैं। तो मैं दो बैच आपको बनाकर दिखाऊँगी और आप ज़्यादा थोड़ा सा ठीक रखेंगे तो बोल भी बन जाएगा इसका, तो ये वो भी अच्छा लगता है, अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से क्रिस्पी। तो इसी तरह हम दोनों बैच को इस कुक कर लेंगे। आप इसमें ना ही हमने बेसन का यूज़ किया है, ना ही कोई मेथी और इसके पकौड़े जैसा नहीं बने यार, बिल्कुल अलग ही तरीके से हम मटर के पकौड़े हमने बनाए हैं और ये खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। और इस तरह से आप पकौड़े बनाएंगे तो बच्चे भी वो खा लेंगे और इसमें बहुत सारी सब्जियां रहती है तो हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। तो इसको भी मैंने अलट पलट दोनों साइड करके फ्राई किया है। तो थोड़ी देर में ही आप देख सकते हैं पाँच मिनट जितना समय हुआ है वो ये भी अच्छे से गोल्डन कलर का हो गया है, उसका कलर भी चेंज होने लगा है। तो थोड़ा सा गोल्डन कलर आ जाए तो हम इसे निकाल देंगे, आपको पता भी चल जाएगा कि ये फ्राई हो चुका है। तो मैंने अब निकाल दिया है और इसे हम सर्व कर देते हैं।
आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। इस पकौड़े को मैंने सॉस के साथ सर्व किया है, टोमेटो सॉस के साथ। ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपके पास खजूर इमली की चटनी, ग्रीन चटनी हो तो इसके साथ भी अच्छा लगता है। और आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मैं आपको दिखा देती हूँ कि आप पकौड़े अंदर से कितने सॉफ्ट हैं और ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हुए हैं। तो ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो तैयार है हमारे मटर के पकौड़े। फिर मिलेंगे ऐसी ही नई वीडियो के साथ। Bye bye, take care.